जय हिंद, नमस्कार मेरे शहर शहरियों, लाडलो स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel commando academy पर। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली आर्मी रिजल्ट को लेकर है। बहुत सारे बच्चे अब इंतजार कर रहे हैं क्योंकि 15 मई भी निकल गई है और रिजल्ट नहीं आया आर्मी का, जबकि आज से अगर देखा जाए तो लगभग एक महीने का समय और बचा है आर्मी की रनिंग शुरू होने में। तो कम से कम फिजिकल के लिए कितने बच्चे क्वालिफाई होंगे या कौन-कौन क्वालिफाई होंगे, इस संदेह में काफी सारे बच्चे हैं। क्योंकि जब पेपर सेंटर या जिस भी बच्चे ने पेपर दिया अभी तक उन सभी का एक चीज कॉमन कहना है, हर किसी भी बच्चे से पूछ लो वो ये जरूर बताता है कि उसने लगभग 35 प्लस क्वेश्चन किए हैं, कोई बोल रहा है 30 प्लस, लेकिन 30 से कम किसी भी बच्चे ने नहीं बोला है। बहुत रेयर केस में 2 से 5% बच्चे होंगे जिन्होंने ये बोला है कि 30 से कम क्वेश्चन किए हैं। तो अब इसकी कट ऑफ कितनी जाएगी, क्योंकि अगर कॉमनली सभी को लिया जाएगा तो फिर तो पेपर पहले कराने से फायदा क्या, और अगर सभी को नहीं लिया जाएगा तो कितने अंक पर इसकी कट ऑफ जा सकती है। आज 15 मई का अनुमान लगाया जाता है कि भाई 15 मई को इसका रिजल्ट आ सकता है। क्यों? क्योंकि आज से एक माह बाद आपके फिजिकल शुरू हो जाएंगे। इसके बारे में आपको जानकारी पहले से दे दी गई है आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पे। अब जो रिजल्ट के बारे में अपडेट है अभी तक लगी नहीं है। अगर आप आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके देखोगे तो अभी जो इसमें प्रेजेंट टाइम में जो अपडेट चल रही है, दो notification for the short service commission, एक तो इसकी, एक advisory for application candidate are request to be will online application for the officer entry, इसकी चल रही है, और एक और है ये online application for the 138 technical graduate course के लिए। इसके अलावा कोई भी अपडेट नहीं है, 2 से 3 अपडेट है। अगर आप इसके फाइनल रिजल्ट में भी जाके देखोगे उसमें भी कोई अपडेट अभी तक नहीं है। जो पुरानी आपकी एंट्रियां दिखा रही है वही एंट्री है, ये नहीं अभी तक ऑफिशियल वेबसाइट पर इसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं है कि कब आपका रिजल्ट आएगा और किन किन बच्चों को पास किया जाएगा। लेकिन एक बात ध्यान रखना लाडलो, जिस भी बच्चे के 25 से भी प्लस अंक है, यानी 25 से भी ऊपर अगर क्वेश्चन किसी ने किए हैं तो उसको रनिंग की तैयारी करनी चाहिए। और 1600 मीटर की रनिंग में वही समय मिलेगा। आप इस गलतफहमी में मत रहना कि इस बार पेपर पहले हो गया है तो रनिंग आसान होगी, नहीं, रनिंग के ग्रुप भी उतने बड़े बनेंगे और वैसी ही रनिंग होगी। तो आपको फिजिकल पे पूरा फोकस करना है। आप जहां पे भी रनिंग कर रहे हैं, अपने घर पे कर रहे हैं या कहीं पे भी कर रहे हैं, आप पूरा ध्यान लगाकर अच्छे से रनिंग करिए, क्योंकि ज्यादा समय आपके पास में है नहीं। लगभग आज से एक महीने का समय है, रिजल्ट लग जाएगा, इसके इंतजार में ना रहिए। अगर आप 25 से भी प्लस ऊपर क्वेश्चन किए हैं तो आप ध्यान रखिए, आपका पूरा चांस है कि आप रनिंग के लिए जाएंगे, ठीक है, क्योंकि सिर्फ पेपर ही मैटर नहीं करता, फिजिकल के अंक भी इसमें मैटर करते हैं। तो 100 नंबर के फिजिकल के अंक भी होंगे। जो बच्चा लेने की हिम्मत रखता है 100 के 100 पूरे ले लेगा। और अगर उसने मान के चलिए कि 25 क्वेश्चन इधर कर दिया और उसके एनसीसी सर्टिफिकेट है तो वो 100% मेरिट में आ जाएगा। इसीलिए जिन भी बच्चों के 25 से प्लस क्वेश्चन जिन्होंने सही किए हैं, 50 अंक की भी जिनकी है कि मेरे 50 अंक भी आएगी, उनको भी फिजिकल की तैयारी 100% करना चाहिए लाडलो। अब कब तक आएगा रिजल्ट? 2 से 3 दिन का समय है, 20 से पहले पहले आने की पूरी चांस है। देखते हैं कब आता है। जय हिंद, जय भारत।